पश्चिमी समाज में हम लोग ऐसा क्यों महसूस करते हैं कि हमारे जीवन में हर दिन आने वाली परिस्थितियों को समालने के लिए भावनाओं के बज़ाए बुद्धी ज्यादा महत्वपूर्ण है मुझे लगता है ये यूरोप की देन है देकार्थ की देन है मुझे लगता है कि लंबे समय तक मानव समाजों ने जीवन चलाने के लिए संगर्ष किया है जब आप जीवित रहना चाहते हैं तब आपकी भेदभाव करने की क्षमता सबसे महत्वपूर्ण गुण होता है वरना आप जीवित नहीं रह पाएंगे जब तक हम ऐसे समाज नहीं बनाते जहां सभी अपना जीवन चला सकें तब तक ये नहीं रुकेगा तो यही वज़ा है कि पूर्वी समाज बुद्धी का इतना सहारा नहीं लेते थे वे बुद्धिमत्ता का सहारा लेते थे इन दोनों में बहुत फर्क है पर शायद अंग्रेजी भाषा में बुद्धिमत्ता के अलग-अलग पहलूओं के लिए कोई शब्द नहीं है संस्कृत भाषा में आपकी बुद्धिमत्ता के कम से कम आठ आयाम है तो बुद्धी उनमें से सिर्फ एक है जीवन चलाने की प्रक्रिया के लिए बुद्धी बहुत उप्योगी है क्योंकि ये भेदभाव करने की शमता देता है अगर आप बुद्धी से कुछ पता लगाने की कोशिश करेंगे मान लीजी आप इस फूल को अपनी बुद्धी से जानना चाहते है आप देखेंगे कि आप केवल एक चीज कर सकते हैं इसकी पत्यां तोड़ कर इसे जानने की कोशिश चीरफाड ही बुद्धी का तरीका है तो अगर आप अपनी मा को जानना चाहते हैं तो प्लीज चीरफाड न करें ठीक है जीवन ऐसे नहीं चलता अगर आप जीवन की संपूर्णता को जानना चाहते हैं तो बुद्धिमत्ता के दूसरे आयाम जरूरी है क्योंकि बुद्धी ने हमें जीवन चलाने और दूसरों पर रॉब लगाने की ख्शमता दी है इसलिए हम बुद्धी के भक्त बन गए हैं बुद्धी एक अद्भुत चीज है कोई सवाल नहीं है पर आपको समझना होगा कि इनसानी बुद्धी उस सीमित जानकारी के आधार पर काम करता है जो इसने एक ठीकी है ये बिलकुल नई चीज नहीं खोच सकता आप जो पहले से जानते हैं उसी को प्रोजेक्ट करके दूसरे आयाम की कलपना करते हैं और आप अपनी जानकारी से कभी भी किसी अंजान आयाम में प्रोजेक्ट नहीं कर सकते इसलिए मैं कहूंगा कि पश्चिमी समाज लंबे समय से ट्रेडमिल पर दौड रहे हैं वे बहुत भागते हैं और फिट हो जाते हैं पर वे कहीं नहीं पहुँचते हाँ फिटनेस बेशक होती है ठीक है अगर इंसानी पहचान और उसके जूटे रूपों से जुडने की बात करें तो हम हमेशा एक खास पहचान क्यों पाना चाते हैं मेरा मतलब है कि पैंसलवेनिया में हर कोई सफेद खूंटों के घेरे वाला एक बड़ा घर क्यों चाता है ऐसी चाहत कहां से आई है क्योंकि ये समाज ऐसा है रोल मॉडल का विचार बिलकुल पश्चिमी विचार है कुछ महीने पहले यहां एक महिला मेरा इंटर्वियू ले रही थी और उन्होंने पूछा आपका रोल मॉडल कौन है सद्गुरू मैंने कहा मैं मॉडलों के साथ रोल नहीं करता ऐसा विचार कभी मेरे अंदर पैदा नहीं हुआ ऐसा कभी नहीं हुआ मैं खुद को किसकी तरह बनाऊ यह हमारे मन में ही नहीं आता क्योंकि पूर्व में हमेशा यह देखा जाता है कि कैसे अंदर की और मुड़ें और अपनी गहरी क्षमता की खोज करें न की बाहर किसी और की तरह बनें यह चीज भारत के स्वाभाविक लोकाचार में है कि आप कोई और इंसान नहीं बन सकते आप कभी भी और नहीं हो सकते आप सिर्फ आप हो सकते हैं और अपनी पूरी क्षमता को कैसे विक्सित करें यही सब कुछ है पारंपरिक योगे को दाहरन कुछ ऐसे होते हैं एक आम का पेड़ नारियल के पेड़ को देख कर सोचता है कि यह पेड़ लंबा है मुझे भी ऐसा बनना है वो एक अच्छा आम का पेड़ नहीं बन पाएगा जीवन का हर रूप अनूठा है और उसका अपना महत्व है जीवन के लिए बस यही जरूरी है कि उसके पूरे विकास के लिए जरूरी पोशन दिया जाए अपना पूरा विकास करना ही वो एक लौता काम है जो आप कर सकते हैं वरना आप दिखावा करते रहेंगे तो समस्या यह है कि जब आप अपने बुद्धी से जीएंगे तो दो बातें गहराई से जुड़ी हुई है जब आप अपने बुद्धी से जीएंगे तो आपके पास जानकारी बहुत होगी पर आपको पता कुछ नहीं होगा यही आधुनिक शिक्षा है लोगों के पास जानकारी बहुत है सभी बड़ी बातें कर रहे हैं डिनर पार्टीज में आप देख सकते हैं लोग धर्ती और मंगल के बीच की सटीक दूरी वगएरा बताते रहते हैं पर इसका फाइदा क्या है? बात बस ये है कि आप ऐसी जानकारी कठा कर सकते हैं जानकारी उपलब्ध होने पर आप महसूस करते हैं कि आप सब जानते हैं पर आपको कुछ भी नहीं पता इससे आपको वित्तिय बाजार में शायद मदद मिल जाए पर जीवन में जो जरूरी है वो जानकारी नहीं है जीवन की गहराईयों तक पहुँचना जरूरी है आपको जीवन में गहरा उतरना होगा इसका अनुभव करना होगा आप इसे जान नहीं सकते अगर आप एक किताब पढ़कर या दिमाग में कुछ समझ कर ये सोचते हैं कि आपने जीवन को जान लिया, नहीं, आपको अनुभव करना होगा. अनुभव की गहनता ही जीवन में सब कुछ है. तो अगर आप बुद्धी से जीते हैं, तो नकल स्वाभाविक रूप से होगी और फिर रोल मॉडल बनते हैं. क्या मैं एक कहानी सुनाऊं? जी. मैं हमेशा अनुवती लेता हूं क्योंकि जैसे ही मैं कहानी शुरू करता हूं, कई लोग सोचते हैं सोने का समय हैं, क्योंकि सिर्फ तभी उन्हें कहानी सुनाई गई थी. तो बीसवी सदी की शुरुवात में ऐसा हुआ. 1910 में, एक आदमी था जिसका नाम था टोपी वाला. टोपी वाला मतलब टोपी बेचने वाला. लोगों का नाम कभी-कभी उनका व्यापार दर्शाता है. तो वो भयंकर गर्मी में गाउं और शेहरों में जाकर टोपी बेच रहा था. एक दिन दोपहर में वो थक गया था, तो वो एक पेड के नीचे बैठा, थोड़ा सा खाना खाया और सो गया. थोड़ी देर बाद उसकी आँखें खुली, तो उसने देखा कि सभी टोपियां गायब थी, उसने हर जगा देखा, कोई टोपी नहीं थी. जब हर संभव कोशिश करने से भी कुछ नहीं होता, तो लोग प्रार्थना करते हैं, तो उसने प्रार्थना करने के लिए उपर देखा और उसे टोपियों वाले बंदरों का जुंड देखा, तो वो उन पर चिलाया, वे भी उस पर चिलाये, उसने उन्हें गाली दी, उन् दाश होकर उसने अपनी टोपी जमीन पर फेंक दी, सभी बंदरों ने अपनी टोपी जमीन पर फेंक दी और वो उन्हें उठा कर अपना काम करने चल पड़ा, दो हजार तेरा, 21 दिसंबर, एक और आदमी टोपी बेचने निकला, उसका नाम भी टोपी वाला ही था और एक दोपहर वो एक पेड के नीचे जाकर बैठ गया, उसने अच्छे से खाना खाया क्योंकि 21 सदी थी, और तुरंत सो गया, कुछ समय बाद वो जागा, टोपियां गायब, उसने इधर उधर नहीं देखा, सीधे उपर देखा, बंदरों का जुंड टोपियां पहन कर बैठा वो उटकर नाचा, वे भी नाचे, उसने अजीब से चहरे बनाए, उन्होंने भी अजीब चहरे बनाए, उसको जितने मजे करने थे उसने किये, फिर टोपिया उतार कर जमीन पर फेंक दी, एक लंगूर जैसा बंदर जल्दी से नीचे आया, टोपिया उठाई, उसके पास प्रयाप्त सबूत हैं, इस बात के सबूत हैं कि बंदर विक्सित हो रहे हैं, ठीक है, जब आप अपनी बुद्धी की सीमाओं में जीते हैं, तो आप वही पुराने शिकारी और बटोरने वाले हैं, शायद मास, चमडा, हड्डियां और जानवरों के दांत इक अठा करने क की बजाए, आज आप जानकारी बटोरते हैं, आपको मंगल और सूरज की बीच की दूरी वगहरा पता है, आप ये सब एक कठा करते हैं, पर बुद्धी का स्वभाव बटोरना ही है, कठा करते हुए, अगर आप इतना एक कठा करते हैं, तो जिसके पास इतना है, उसके एक ठा किया है, तो उसके आगे आप खुद को जीरो मानेंगे, तो बटोरना हमेशा तुलना पराधारित होता है, आपकी अपनी चीजों का महत्व नहीं है, बस किसी और द्वारा एक ठा किया गया आपसे कम है, या दूसरे शब्दों में कहें, तो आप किसी और की कमियों या असफलता का आनंद लेना शुरू कर देते हैं, तो यही बुद्धी का स्वभाव है, क्योंकि ये एक ठा की गई चीजों पर जीवित है.